मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है राजेंद्र प्रताप सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel view point with rajendra. प्रस्तुत है Rojgar samachar डायरी। आज दिनांक है 26 नवंबर 2023। मित्रों, बिहार लोक सेवा आयोग ने शिक्षक भर्ती में फिर से एक बार संशोधन किया है और नया परीक्षा कार्यक्रम जारी किया गया है। इसकी सूचना जो है आज बिहार के अखबारों में दी गई है। इसमें आवश्यक सूचना है, ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। विज्ञापन संख्या 27 2023, अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा टीयर 2.0 जो परीक्षा कार्यक्रम जारी किया गया था उसमें संशोधन किया गया है। यानी कि अब परीक्षा 7 दिसंबर को जो है दो पालियों में होगी और फिर उसके बाद 8 दिसंबर से 15 दिसंबर तक जो परीक्षा आयोजित होगी वो सिर्फ एक पाली में होगी। और इसकी पूरी जानकारी आयोग की वेबसाइट पर W W B P S C dot B I H dot N I C dot in पर देख सकते हैं। आइए देखते हैं इसकी पूरी जानकारी। यह है बिहार लोक सेवा आयोग का नया परीक्षा कार्यक्रम। विज्ञापन संख्या 27 2023, अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा टीयर 2.0 संशोधित परीक्षा कार्यक्रम इस प्रकार है। 7 दिसंबर को जो है परीक्षा दो पाली में होगी और उसका समय दिया हुआ है कि प्रथम पाली की परीक्षा 10 बजे से 12:30 बजे तक होगी, जिसमें प्रधानाध्यापक पद के लिए परीक्षा होगी जो पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण वर्ग की होगी और अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग के लिए। और द्वितीय पाली में 2:30 बजे से 5 बजे तक ये परीक्षा होगी 7 तारीख को ही। और इसमें विषय रहेगा संगीत कला, जिसमें कि पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण वर्ग के कक्षा 9-10 और अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के कक्षा 6 से 10 तक की परीक्षाएं आयोजित होंगी। इसके बाद जो परीक्षा होगी वो एक ही पाली में आयोजित होगी, यानी कि 12 बजे से 2:30 बजे के बीच में। तो वो 8 तारीख यानी शुक्रवार से शुरू होंगी। तो उनके जो विषय रहेंगे उसमें हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, अरबी, फारसी, बांग्ला, ललित कला, नृत्य, शारीरिक शिक्षा, मैथिली, संगीत एवं कंप्यूटर की। और इसमें शिक्षा विभाग यानी कि 9-10 की परीक्षा होगी, टीजीटी की परीक्षा होगी। और इसमें पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा कल्याण वर्ग की भी विद्यालय रहेंगे 9 से 10 के, इसमें संगीत कला विषय को छोड़कर। अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग की भी 6 से 10 की परीक्षा होगी। इसी प्रकार 9 तारीख यानी शनिवार को एक ही पाली में होगी और विषय रहेगा गणित एवं विज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान। ये शिक्षा विभाग की रहेगी 6 से 9 तक की कक्षाओं की और विषय रहेगा भाषा का, हिंदी एवं अंग्रेजी। इसमें दिया है कि पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के भी वर्ग की 6 से 8 की भी परीक्षा होगी।
दस तारीख को यानी रविवार को भी परीक्षा होगी, जिसमें विषय रहेंगे अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू, और ये होगी कक्षा छः से आठ तक की शिक्षा विभाग के द्वारा। इसी प्रकार चौदह दिसंबर को जो परीक्षा होगी वो कक्षा एक से पाँच के सभी विषयों की होगी। इसमें सामान्य उर्दू, बांग्ला भी शामिल है। शिक्षा विभाग की है, अनुसूचित जाति एवं जन कल्याण विभाग की है। और फिर आखिरी परीक्षा होगी पंद्रह दिसंबर को यानी शुक्रवार को, और ये होगी ग्यारह बारह यानी कि कक्षा ग्यारह बारह PGT की परीक्षा होगी, सभी विषयों की होगी और एक ही पाली में होगी। और इसमें शिक्षा विभाग की होगी, पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की, अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग की। ये पूरी नोटिस दी गई है बिहार लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर। आप इसे बिहार लोक सेवा आयोग की साइट खोलकर देख भी सकते हैं और ये टेलीग्राम पर भी हमें उपलब्ध है। अब आइए उत्तर प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था को जान लेते हैं। अखबारों में आज जो छपा है उसके अनुसार नए चयन आयोग में देरी, न्याय विभाग ने कराया संशोधन। प्राइमरी से लेकर एडेड उच्च एवं तकनीकी शिक्षा संस्थानों में शिक्षक भर्ती के लिए गठित हो रहे उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन में कुछ देरी और हो सकती है। आयोग गठन में विधेयक को राज्यपाल द्वारा अधिसूचित किए जाने के बाद ड्राफ्ट कमेटी ने उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली तैयार की। शासन ने इसे पास होने के लिए कैबिनेट में भेजने से पहले राय के लिए न्याय विभाग को भेजा। न्याय विभाग ने कुछ संशोधन के साथ इसे वापस कर दिया। इसके चलते इस पर कमेटी के सदस्यों के हस्ताक्षर नहीं हो सके हैं। ऐसे में कैबिनेट से पास न होने से आयोग व चेयरमैन व सदस्यों की नियुक्ति में देरी हो सकती है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन करने की मुख्यमंत्री की घोषणा के बाद उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग में सदस्यों की कमी को पूरा नहीं किया गया है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में सदस्यों का कार्यकाल एक साथ खत्म होने पर अप्रैल 2022 में नियुक्ति के बाद चेयरमैन एक वर्ष तक रहे, लेकिन नए सदस्यों की नियुक्ति न होने से भर्ती प्रक्रिया ठप पड़ गई। बाद में अप्रैल 2023 में चेयरमैन का भी कार्यकाल पूरा होने पर उन्हें भी सेवा मुक्त कर दिया गया। और इधर उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में सदस्यों की कमी के कारण भर्ती के लिए आवश्यक कोरम पूरा नहीं हुआ और भर्ती प्रक्रिया ठप हो गई। इन भर्ती संस्थानों के विकल्प के रूप में गठित हो रहे नए शिक्षा आयोग भी धीमी रफ्तार से चल रहा है, अब पता नहीं कब तक बनेगा। गठन के लिए बनाई गई 12 सदस्यों की ड्राफ्ट कमेटी में एक सदस्य बाद में और बढ़ाया। इस तरह कमेटी ने नए आयोग की नियमावली तैयार कर दी। इस पर हस्ताक्षर करने के लिए सदस्य पिछले दिनों लखनऊ बुलाए तो गए, लेकिन न्याय विभाग की ओर से अब संशोधन किया जा रहा है। इस कारण इसे मंजूरी के लिए अभी कैबिनेट में नहीं भेजा गया है। कैबिनेट से मंजूरी के बाद आयोग में चेयरमैन सदस्यों के साथ अन्य कर्मचारी नियुक्त किए जाएंगे। उसके बाद ही भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। यानी कि कुल मिलाकर ये बड़ी लंबी प्रक्रिया अभी चल रही है, बहुत धीमी धीमी गति से चल रही है। भैया सरकार क्या चाहती है, शिक्षा विभाग यहाँ के छात्रों के भविष्य को क्या चाहती है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इसलिए आप लोग टीजीटी PGT की फ़िलहाल तैयारी करते रहिए। अब क्या किया जाएगा, कोई आसार नहीं है, अटकलें हैं। हर बार लोग पूछते रहते हैं तो होता है तीन महीने बाद हो रही परीक्षा, दो महीने बाद हो रही परीक्षा, पता नहीं कब होगी परीक्षा, कोई नहीं जानता है। एक और खबर है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों के बारे में, जो इको गार्डन में धरना प्रदर्शन पर बैठे हैं और उन्होंने नियुक्ति दो का नारा लगाकर भाजपा दफ्तर में घुसे शिक्षक अभ्यर्थी, ये हेडलाइन बनी हुई है। और इसमें जो है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अभ्यर्थियों को उग्र प्रदर्शन एवं तोड़फोड़ करने के लिए उकसाने के आरोप में सपा के पूर्व एमएलसी राजपाल कश्यप, सपा कार्यकर्ती नेहा यादव और वह खिलाफ आलमबाग कोतवाली में मुकदमा भी दर्ज करा दिया गया है। इको गार्डन चौकी प्रभारी संजय कुमार की ओर से दर्ज एफआईआर में आरोप लगाया गया कि यह अभ्यर्थी आलमबाग स्थित इको गार्डन में कई दिनों से धरना दे रहे हैं। बताया गया कि इन्हें मंत्रियों के आवास, प्रमुख संस्थानों व सड़क पर जाम और तोड़फोड़ के लिए हरदोई निवासी डॉक्टर राजपाल कश्यप, बरेली निवासी नेहा यादव व अन्य राजनीतिक व्यक्तियों ने उकसाया। ये भी बताया कि ये लोग आगे कभी भी इस तरह का काम कर सकते हैं, इसलिए इस तरह की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। अब भैया जब कोई सुनवाई नहीं करोगे तो क्या होगा? शिक्षा व्यवस्था को आपने तार तार कर दिया है उत्तर प्रदेश में, तो यही होना है। आगे और भी बड़े आंदोलन खड़े हो सकते हैं।
तो फिर आज बस इतना ही। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि लगातार आपको अपडेट्स मिले। कल फिर मिलते हैं Rojgar samachar के नए अंक में। नमस्कार।